Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. कैसे हो फ्रेंड्स आप लोग? I hope आप लोग सब बिल्कुल ठीक होंगे। सो, दोस्तों, आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ मेरा करवा चौथ के दिन का मेकअप, किस तरीके से मैं तैयार हुई थी, किस तरीके से मैंने मिनिमाइज मेकअप किया था बहुत ही इजी वे में। और ये वाला मेकअप आप दिवाली पे भी आप क्रिएट कर सकते हो, बहुत ही इजी है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैंने सी टी एम कर लिया था। सी टी एम गाइस बहुत ही ज़रूरी है, इससे हमारा मेकअप फ्लॉलेस लगता है। सी टी एम करने के बाद मैंने यहाँ पे आईब्रो को सेट किया है क्योंकि ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आईब्रो हमारी मेन होती है, तो सबसे पहले आईब्रो को मैं सेट कर दूँगी। सो फ्रेंड्स, इसके बाद कंसीलर मैंने लिया था। कंसीलर से पूरा जो है आईब्रो को भी सेट करूँगी और जो हमारे आई डार्क सर्कल है उसको भी हाई करेगा ये। तो कंसीलर लगाते हैं आईज़ पे ताकि हमारा जो आई मेकअप है वो अच्छे से दिखे। तो हाईलाइट पॉइंट में सबसे पहले मैं कंसीलर भी लगाऊंगी। आईज़ पे तो मैंने लगा ही लिया है। उसके बाद जो हमारे हाईलाइट्स पॉइंट होते हैं नोज़ और आंखों के नीचे ये वाला जो एरिया है ये मैं लगा रही हूँ कंसीलर। ये वाला जो है होता है पॉइंट वो हाईलाइट पॉइंट होता है, वहाँ पे कंसीलर लगाते ही हमारे जो फीचर्स हैं वो अच्छे से दिखते हैं। तो इसके बाद यहाँ पे क्लीन ब्यूटी ब्लेंडर लिया है मैंने। तो आप देख सकते हो ब्लेंडिंग हमारी बिल्कुल प्रॉपर होनी चाहिए, चाहे कंसीलर हो, बीबी क्रीम हो या फाउंडेशन हो, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने सबसे पहले कंसीलर ही लिया है अभी, और देखिए आप मेरे जो डार्क सर्कल है वो काफ़ी कम दिख रहे हैं। अगर आप कलर करेक्टर लगाओगे तो ज़्यादा आपके डार्क सर्कल ज़्यादा कम दिखेंगे। मुझे ज़्यादा नीड नहीं लग रही थी तो मैंने सिर्फ कंसीलर लिया है। तो उसके बाद हम फाउंडेशन की बारी आती है, तो हम फाउंडेशन अप्लाई करेंगे कंसीलर के बाद। तो यहाँ पे फाउंडेशन लिया है और उसको डैप डैप करते पूरे फेस पे और गले में, गले बिल्कुल नहीं छोड़ना है, गला भी। तो फेस पे और गले पे अच्छे से ब्लेंडिंग करते हुए फाउंडेशन को अप्लाई करना है। मैं यहाँ पे ब्यूटी ब्लेंडर ले रही हूँ और मैं ज़्यादातर ब्यूटी ब्लेंडर का ही इस्तेमाल करती हूँ। अगर आप फाउंडेशन ब्रश का इस्तेमाल करना चाहते हो तो आप कर सकते हो, लेकिन ब्यूटी ब्लेंडर से बहुत ही अच्छे से ब्लेंड हो ही जाता है। तो उसके बाद मैंने यहाँ पे कॉम्पैक्ट लिया था। कॉम्पैक्ट से पूरा हमारा बेस को सेट कर देंगे हम इस तरीके से। चलिए अब हम करते हैं आई मेकअप। तो मैंने यहाँ पे सिंपल सा ही आई मेकअप क्रिएट किया है, सिर्फ दो ही चीज़ों से, आप देखिएगा। तो यहाँ पे मैंने ब्राउन कलर लिया है, तो इसको पहले क्रीज लाइन पे हम इसको कर, ऐसे ब्लेंड करेंगे।
ब्लेंडिंग अच्छे से करेंगे। तो सबसे पहले मैंने ब्राउन कलर का इस्तेमाल किया था, वो लगाया था मैंने। इस तरीके से दोनों आइज़ पे लगा लीजिएगा। और उसके बाद यहाँ पे मैंने ग्लिटर लिया है, ये बहुत ही अच्छा है। मैं साड़ी पहनने वाली हूँ रेड कलर की, उसमें बॉर्डर थोड़ा सा गोल्डन कलर का था, तो इसीलिए मैं गोल्डन कलर का ग्लिटर ले रही हूँ। तो यहाँ पे मैंने अच्छे से ग्लिटर को लगा लिया है इस तरीके से, ताकि हमारा लुक ज़्यादा अच्छा आए। उसके बाद यहाँ पे मस्कारा अप्लाई करेंगे। मुझे आज आई लैशेस अप्लाई नहीं करनी थी क्योंकि लिप्स आज मेरे थोड़े से रेड डार्क होने वाले हैं, तो आई मेकअप मैंने थोड़ा सा मतलब कम दिखे इस तरीके से किया है। और लाइनर भी मैं बहुत ही सिंपल सा ही आज बनाऊंगी, ज़्यादा मोटा लाइनर आज नहीं रखना था मुझे। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, मैंने मस्कारा अप्लाई कर दिया है। वैसे मेरी आई लैशेस बहुत ही कम कम है, ज़्यादा दिखती नहीं है। तो उसके बाद मैंने यहाँ पे लाइनर लगाया है। लाइनर बिल्कुल पतला सा ही आज मैंने लगाया है, ज़्यादा मोटा नहीं लगाना था। आपको मेरा लुक कैसा लगा वो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना फ्रेंड्स। और आपने क्या पहना था करवा चौथ के दिन, लहंगा पहना था, साड़ी पहना पहना था, मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर करें। तो फ्रेंड्स उसके नीचे मैंने काजल यहाँ पे लगाया है। काजल भी बहुत ही हल्का सा ही लगाया है, डार्क नहीं, सिर्फ एक ही लाइन मैंने ड्रॉ की है काजल की। आप कोई भी ले सकते हो, आपके पास जो भी प्रोडक्ट है उसी से आप मेकअप क्रिएट कर सकते हो। तो यहाँ पे मैंने काजल को ड्रॉ किया। उसके बाद मैंने पतला सा ब्रश लिया था, मैंने काजल का अलग ब्रश रखा हुआ है, उससे मैं अपनी काजल को ब्लेंड कर देती हूँ ताकि हमारा जो आइज़ का लुक है वो नेचुरल दिखे। तो यहाँ पे हमारे आइज़ का मेकअप हो गया है डन। तो हम यहाँ पे ब्लशर लगाएंगे। आज मैं कॉन्टोर लगाना नहीं था मुझे, तो ब्लश पे मैं ज़्यादा ध्यान देने वाली हूँ। और कॉन्टोर की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं लग रही थी, ऐसे ही मैं मेरे फीचर्स अच्छे लग रहे थे आज ब्लशर से। तो इस तरीके से मैं ब्लश लगा रही हूँ। इस तरीके से आप देख सकते हो, ब्लेंडिंग अच्छी होनी चाहिए। और उसके बाद मैं यहाँ पे हाइलाइटर लगा रही हूँ। गोल्डन साड़ी मतलब सॉरी रेड साड़ी के ऊपर गोल्डन का थोड़ा सा वैसा वर्क है, तो गोल्डन मैं हाइलाइटर लगा रही हूँ। हाइलाइटर अपने कॉस्ट्यूम के अकॉर्डिंग होता है। सिल्वर भी आता है, रोज़ गोल्ड भी आता है। आप अपने कॉस्ट्यूम के अकॉर्डिंग हाइलाइटर का यूज़ कर सकते हो। मैं यहाँ पे गोल्डन हाइलाइटर लगा रही हूँ। तो यहाँ पे नोज़ को कैसे भूल सकते हैं? तो नोज़ पे भी मैंने हाइलाइटर लगाया है, ऊपर फोरहेड पे भी लगाया है। और हमारा पूरा फेस का जो फीचर्स है अब काफ़ी अच्छा लग रहा है। और उसके बाद लिपस्टिक के तरफ़ चलते हैं। सबसे पहले मेरे जो लिप्स है वो भी काफ़ी पतले हैं तो लिप्स को बड़ा दिखाना है तो इसलिए पहले मैं लिप लाइनर लगा रही हूँ। और अगर लिप लाइनर आपको होंठ को छोटा दिखाना होता है तो उस तरीके से आप क्रिएट कर सकते हो। मैं यहाँ पे थोड़ा सा लिप्स के बाहर में लगा रही हूँ ताकि मेरे जो लिप्स है थोड़े से थोड़े से हल्के से थोड़े बड़े लगें, थोड़े से ज़्यादा नहीं। तो लिप लाइनर मैंने अप्लाई किया, उसके बाद मैंने रेड लिपस्टिक अप्लाई की है। तो आज के दिन मैं रेड लिपस्टिक ज़्यादातर लगाती हूँ। इससे काफ़ी अच्छा हैवी लुक भी आ जाता है लिप्स से। तो वैसे साड़ी भी मेरी रेड कलर की है, उस तरीके से मैंने रेड लिपस्टिक परचेज़ की है आज मैंने और रे, रेड लिपस्टिक ही मैं अप्लाई कर रही हूँ। आप देख सकते हो। अगर आप चाहो तो आप इसके ऊपर ग्लॉस भी लगा सकते हो ताकि आपकी जो लिप है वो ग्लॉसी लगे। लेकिन मैं ये मैट वाला ही रखना चाहती थी तो लिक्विड मैट है ये। तो ये मैं इस तरीके से लिपस्टिक भी मैंने लगा ली है। उसके बाद सिंदूर के बिना हमारा जो करवा चौथ का लुक है वो कैसे कंप्लीट हो सकता है। तो सिंदूर इज़ मस्ट इंपॉर्टेंट. तो मैंने अच्छे से सिंदूर भी लगाया। इससे हमारा लुक काफ़ी अच्छा ट्रेडिशनल लगता है, जो हमारा कल्चर होता है। तो सिंदूर कभी भी स्किप नहीं करना चाहिए। तो यहाँ पे मेरा सिंदूर भी मैंने लगा लिया है। और हेयर पे मैंने कुछ भी नहीं किया था, सिर्फ ब्लो ड्रायर किया था। मैंने हेयर स्ट्रेट भी नहीं किए। हेयर मेरे ऐसे नेचुरल ही रहेंगे। और उसके बाद हम बिंदी लगाएँगे। बिंदी मैंने सिंपल डायमंड की ही लगाई है, क्योंकि सिंदूर मैंने थोड़ा ज़्यादा लगाया था ना, इसलिए बिंदी थोड़ी हल्की लगाएँगे ताकि लुक हमारा एकदम सिमिलर लगे। और ये देखिए मेरा है फाइनल लुक। मैंने थोड़ी सी ज्वेलरी डाली है और रेड कलर की जो साड़ी है वो पहनी है। ये मेरे हस्बैंड ने मुझे गिफ्ट की थी। तो गाइस ये वाला है मेरा फाइनल लुक। करवा चौथ के दिन पे मैं इस तरीके से तैयार हुई थी। आपको मेरा लुक कैसा लगा मुझे ज़रूर कमेंट सेक्शन में बताएँ। आपका करवा चौथ का दिन कैसा गया? होप करती हूँ आपका सबका फेस्टिवल अच्छा जाए। और अभी फेस्टिवल मंथ चल रहा है तो ये वाला लुक आप दिवाली पे भी क्रिएट कर सकते हैं। देखिए कितने इजी मेकअप मैंने क्रिएट किया है। ये है मेरा फाइनल लुक। Bye guys.